बिल्कुल, तो देखिए दोनों ही टीमों की एक्स फैक्टर की बात की जाए तो दोनों ही टीमों में आपको कौन सा ऐसा प्लेयर लगता है जो कि मैच को फिनिश कर सकता है या फिर मैच को जिता सकता है?
अगर एक्सपेक्टर बात करें तो मुझे लगता है आरआर की ओर से रहेंगे रियान पराग, क्योंकि असम के खिलाड़ी हैं, ऑलमोस्ट उनका ही होम ग्राउंड आप कह सकते हैं और कमाल की फॉर्म में भी हैं। ऑरेंज कैप की लिस्ट में विराट कोहली के बाद अगर किसी का नाम आता है तो वो रियान पराग का है। ऑलमोस्ट 290 रन हो चुके हैं, दो सौ चौरासी रन छह मैचों में बनाए हैं। आउटस्टैंडिंग लय में है, मतलब बंदा लगातार अच्छा परफॉर्मेंस करता रहा है। तीन फिफ्टी प्लस के स्कोर बना चुके हैं, दो बार चालीस की उसमें आउट हुए हैं, मतलब पांच पारियां उनकी फोर्टी प्लस की देखने को मिली हैं। तो मुझे लगता है कि आरआर की ओर से रियान पराग होंगे और केकेआर की ओर से एक बार फिर से चुनूंगा सुनील नरेन को।
बिल्कुल, तो देखिए सुनील नरेन एक तरफ होंगे, एक तरफ होंगे रियान पराग। आपको क्या लगता है कि किसका बल्ला चलेगा या फिर कौन सा ऐसा प्लेयर है जो कि अच्छी बल्लेबाजी करेगा? कमेंट करके जरूर बता। तो ऐसे क्या काम करने होंगे केकेआर की टीम को जो कि ये मैच वो जीत जाए?
यार केकेआर में वैसे कोई कमी नज़र तो नहीं आती, क्योंकि श्रेयस अय्यर ने कप्तानी आउटस्टैंडिंग, मतलब हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड उनको कप्तानी में दूंगा। उसके अलावा टीम का टॉप ऑर्डर लगातार अच्छा कर रहा है, खासतौर पर जब से सुनील नरेन ने ओपन करना शुरू किया है इस टीम में वही दो हज़ार बारह चौदह वाली नज़र झलकी नजर आती है जब गौतम गंभीर कप्तान हुआ करते थे, सुनील नरेन ओपन करते थे गंभीर के साथ, वैसी झलक इस बार देखने को मिल रही है। फिल सॉल्ट ने रहमानुल्लाह गुरबाज की कमी खलने नहीं दी, बतौर विकेट कीपर भी अच्छा कर रहे हैं और पिछले मैच में एलएसजी के खिलाफ उनके बल्ले से एक आक्रामक, एक धमाकेदार पारी, नवासी रनों की पारी निकली थी। तो ऐसे कुछ जरूरत मुझे लगती नहीं। हालांकि गेंदबाजी में इस टीम के पास और कुछ बेटर कर सकते हैं कि वरुण चक्रवर्ती इकोनॉमिकल रहे हैं, बड़ी कंजूस गेंदबाजी की है, लेकिन विकेट्स उनके खाते में नजर नहीं आए। तो शायद मुझे लग रहा है कि क्योंकि ईडन गार्डन में मैच है, स्पिनर्स को मदद मिलेगी, ऐसे में वो टीम सुयश शर्मा को शायद प्लेइंग इलेवन में शामिल कर सकती है। स्पिन डिपार्टमेंट को थोड़ा मजबूत करना होगा।
बिल्कुल, तो देखिए अब नजर डालेंगे दोनों ही की टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन पर। तो अगर आरआर की टीम की बात करें अखिल, तो आरआर की टीम थोड़ी ज्यादा मजबूत इसलिए भी नजर आ रही है क्योंकि जीत कर आ रही है। चलिए कम नहीं आंकना चाहिए, लेकिन राजस्थान के संभावित प्लेइंग इलेवन की बात की जाए तो आपको जायसवाल नजर आएंगे, जॉस बटलर, संजू सैमसन जो कि अच्छी फॉर्म में नजर आ रहे हैं, कैप्टन भी हैं और विकेट कीपर बल्लेबाज भी हैं, रियान पराग है, शिमरोन हेटमायर भी मौजूद हैं, Dhruv Jurel, R Ashwin, Trent Boult, Avesh Khan, Kuldeep Sen, Yuzvendra Chahal. Yuzvendra Chahal जो है वो गजब की फॉर्म में नजर आ रहे हैं अखिल, और इस वक्त पर्पल कैप की रेस में सबसे आगे भी मौजूद है। यशस्वी जायसवाल पिछले मैच में इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर नजर आए थे, बल्ला चला था, लेकिन उम्मीद उनसे ज्यादा होती है, जिससे उम्मीदें ज्यादा होती है वही जो है मैदान पर खड़ा भी होता है। तो जायसवाल एक बार फिर से क्या वो फॉर्म नजर आई, ये भी देखने वाली बात होगी। इसके अलावा ट्रेंट बोल्ट जो कि अपनी गेंदबाजी से सामने वाले के परखच्चे उड़ा देते हैं अखिल, और इस मैच में भी हमने आ, कई सारे मैचेस में हमने देखा है, चाहे वो मुंबई के साथ मैच हो, दिल्ली के साथ मैच हो, वहां पर ट्रेंट बोल्ट जो है वो एक अलग ही ट्रेंट बोल्ट नजर आता है। इसके अलावा आर अश्विन, आर अश्विन जो है वो थोड़े से फीके साबित हो रहे हैं अखिल, क्या लग रहा है कि इस मैच में कुछ गजब का अश्विन देखने को मिलेगा?
यार शुरुआती पांच मैचेस में तो कुछ खास प्रभावित किया नहीं। पहले मैच में विकेट आया था लखनऊ के खिलाफ, उसके बाद लगातार चार मैच खेले, विकेटलेस रहे। कुछ गेंदबाजी जरूर अच्छी की, चार ओवर का कोटा अपना बखूबी निभाया, लेकिन विकेट्स नहीं मिले। आप चार ओवर अच्छे फेंक रहे हैं लेकिन आपको विकेट भी चाहिए। आरआर के संभावित playing eleven Jaiswal, Buttler, Samson, Riyan Parag, Shimron Hetmyer. पिछले मैच में मैच फिनिश किया था पंजाब के खिलाफ। ध्रुव जुरेल, आर अश्विन की वापसी होगी प्लेइंग इलेवन में। ट्रेंट बोल्ट, आवेश खान, कुलदीप सेन और यूजी चहल।
लेकिन अश्विन पिछला मैच खेले नहीं थे, निगिल था, इंजर्ड थे, लेकिन उम्मीद है कि इस मैच में खेलेंगे क्योंकि स्पिन फ्रेंडली विकेट होने वाला है और कोलकाता में अभी हमेशा स्पिनर्स को मदद मिलती है। यहाँ पे खेलने का अनुभव भी है अश्विन के पास और मुझे उम्मीद है कि इस मैच में अश्विन अच्छी गेंदबाजी करेंगे, दो तीन विकेट उनके खाते में आएंगे।
बिल्कुल, तो अब केकेआर की पॉसिबल प्लेइंग 11 की बात करें तो यहाँ पर एक से बढ़कर एक धुरंधर मौजूद हैं। बल्लेबाजी की बात करें तो यहाँ पर फिल सॉल्ट मौजूद हैं, सुनील नरेन होंगे, वेंकटेश अय्यर, श्रेयस अय्यर जो कि कैप्टन है, अंगकृष रघुवंशी पिछले मैच में नहीं चले थे लेकिन उसके पिछले वाले मैच में गजब की बल्लेबाजी हुई थी। आंद्रे रसल, ये बल्लेबाज जब भी मैदान पर मौजूद होता है तो हमेशा ये लगता है कि शायद ये मैच जो है वो एक तरफा होगा। रमनदीप रमनदीप सिंह होंगे, मिचेल स्टार्क होंगे, पिछले मैच में किफायती साबित हुए थे, हर्षित राणा, वैभव अरोरा और वरुण चक्रवर्ती। तो कोलकाता की संभावित प्लेइंग 11 की बात करें तो यहां पर बल्लेबाजी तो गजब की है, लेकिन जब हम गेंदबाजी की ओर नजर डालते हैं अखिल तो थोड़े से लूप होल्स नजर आते हैं। हर्षित राणा उस तरीके से इंपैक्टफुल नजर नहीं आए। मिचेल स्टार्क ने पिछले मैच में अच्छी गेंदबाजी की थी, लेकिन वो कंसिस्टेंसी क्या इस मैच में देखने को मिलेगी अखिल, क्या लग रहा है आपको?
नहीं, शुरुआत के दो मैच तो काफ़ी महंगे साबित हुए। शुरुआत के दो मैच यानी कि आठ ओवर में पूरे सौ रन खर्च किए थे, विकेट एक भी नहीं आया था और सोशल मीडिया पे लगातार ट्रेंड हो रहे थे कि यार प्राइस टैग लगा हुआ है पच्चीस करोड़ का, कुछ कर पा नहीं रहे हैं। लेकिन उसके बाद बाकी के तीन मैचों में जो रफ्तार हासिल की मिचेल स्टार्क ने, अच्छी गेंदबाजी की, सही टप्पे पे बॉल डाली, बल्लेबाजों को परेशान किया अपनी यॉर्कर से। पिछले मैच में तीन विकेट भी लिए थे एल के खिलाफ, तो लय पकड़ चुके हैं।
बिल्कुल। हम्म।
प्लस गौतम गंभीर जो लगातार अपने खिलाड़ी को बैक करते हैं, वो कॉन्फिडेंस भी मिचेल स्टार्क की गेंदबाजी में नजर आ रहा है।